तो हे यू अस्सलाम वालेकुम गाइस तो कैसे हो आप सब लोग? I hope कि आप लोग ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। तो आज हम फिर से अपनी जगह पे आए हैं। तो कल हमने एक वीडियो अपलोड की थी, आप लोग कौन सा गियर प्लेन में कौन सा गियर लगाओगे, आ, अगर आप हिल पे चढ़ोगे तो कौन सा गियर लगाओगे, ये तो आप लोगों को पता भी होगा। तो उसी वीडियो के नीचे और बहुत सारी वीडियोस के नीचे कमेंट्स आई, बहुत सारी कमेंट्स आई, बोल रहे थे कि आपके पास हीरो मॉन्क है और हमारे पास भी आधों के पास हीरो मॉन्क है, आधों के पास कोई और साइकिल है, आधों के पास गियर वाली है, आधों के पास नॉन गियर वाली है। तो उनमें बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है। एक की प्रॉब्लम आ रही थी, आ, वो कमेंट्स बहुत सारे मैंने देखे, जो डिस्क ब्रेक है इसमें से वो कुछ आवाज़ आती है। तो हमने सोचा आज हम उसी का एक सोल्यूशन आप लोगों को बताएंगे, आप लोगों को क्या करना है और जो आवाज़ आती है वो किससे आती है। तो अगर आप कभी कभार बारिश में पानी आ, साइकिल रखते हो या पानी से साइकिल को धोते हो, उससे क्या होता है, आपकी साइकिल के ब्रेक्स में जो ब्रेक की शूज़ होती हैं उनमें पानी चला जाता है, जिसकी वजह से जो शूज़ हैं वो थोड़े बहुत ख़राब हो जाते हैं। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा शूज़ आप कैसे खोलोगे और शूज़ कहाँ पर होते हैं डिस्क ब्रेक, तो वो मैं आज को आज आप लोगों को दिखाऊंगा, तो वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहले ये रहा मेरा साइकिल, तो ये रही बैक वाली डिस्क ब्रेक और आगे वाली डिस्क ब्रेक। तो डिस्क ब्रेक में आप लोगों को क्या देखना है, जो ये पिन आपको यहाँ पर दिख रही है, तो ये वाली पिन अगर आपको यहाँ पर दिख रही है, ये यहाँ से टेढ़ी करके होती है। तो पहले मैं क्या करता हूँ, इसको सीधा करता हूँ इस प्लास की आ, मदद से। तो फ़ोन पकड़ने के लिए कोई होल्डर नहीं है, इसलिए पहले मैं वीडियो बंद करता हूँ, इसको सीधा करता हूँ। देख सकते हो मैंने ये सीधा यहाँ पर प्लास की मदद से कर दिया। तो अब इसको क्या करना है, इसको यहाँ से धक्का देना है, तो ये यहाँ से बाहर निकलेगा। तो इसको हम पहले बाहर निकालते हैं। तो ये बाहर निकल चुकी हैं ये वाली पिन, हमने ये हम साइड में रखते हैं नीचे। तो अब इसको क्या करना है, सिंपली जो यहाँ पर ये है इसको खींचना है ऐसे ही। तो ये रहे हमारे ब्रेक शूज़, तो ये निकल चुका है। ऐसे होते हैं कुछ ब्रेक शूज़, देख सकते हो मेरे ब्रेक शूज़ भी थोड़े बहुत ख़राब हो चुके हैं, देख सकते हो अच्छे से मैं आपको दिखा, थोड़े बहुत ख़राब हो चुके हैं मेरे ब्रेक शूज़ भी। तो इनमें क्या करना है, इनमें सैंड पेपर आपको करना है। सैंड पेपर करने के बाद फिर आपको जैसे मैं मैंने इनको खोला है तो वैसे ही आपको सेम टू सेम वैसे ही लगाने हैं। फिर जो आवाज़ आपकी ब्रेक से आती है वो आवाज़ नहीं आएगी। तो अब मैं इनको वापस बंद करता हूँ क्योंकि मेरे ब्रेक शूज़ ठीक है, तो इनको बंद करता हूँ। या आप चेंज भी कर सकते हो, ये दस बीस रुपए में आएंगे किसी मैकेनिक के पास, उतने ज़्यादा महंगे नहीं है। तो इनको वैसे ही अपनी तरह जैसे हमने इनको निकाला वैसे ही इनको बंद करेंगे पहले। तो इनको पहले नीचे रखता हूँ। ऐसे कुछ होते हैं ब्रेक शूज़। यहाँ पर ये खाली हो चुका है, देखो ये खाली हो चुका है, यहाँ पर यहाँ पर ये लगते हैं।
तो देख सकते हो ये मैंने, ये मैं यहाँ पर बाहर निकाल रहा हूँ और ये यहाँ पर ये इतना मैंने फिट कर दिया। अब क्या करेंगे, अब जो पिन हमने, ये वाली पिन जो हमने आपको दिखाता हूँ, तो जो ये वाली पिन हमने निकाली थी ये इसमें वापस भरनी है, जैसे हमने ये निकाली थी। तो ये यहाँ से बाहर निकल रही है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से ये जो ये आपको दिख रहा है ये टेढ़ा करना है फिर से प्लास की मदद से। तो अभी आपको दिखाते हैं, अभी फ़ोन में हाथ में पकड़ा है इसीलिए थोड़ा सा पता नहीं आप लोगों को दिख रहा होगा या नहीं। तो मैंने इसको टेढ़ा कर दिया ताकि ये बाहर ना निकल जाए। तो अभी मैं इसको अच्छे से टेढ़ा करता हूँ, फिर आपको और दिखाता हूँ। देख सकते हो मैंने इसको अब अच्छे से बंद कर दिया है, ये भी बंद हो चुका है। तो अब हम आ, तो अब इसमें से आवाज़ नहीं आएगी। अगर आपकी ब्रेक में से आवाज़ आ रही है तो अब आवाज़ नहीं आएगी। तो पहले क्या होता था, इसमें शायद जो पानी है उससे जंग लगता है, उसी की वजह से फिर आवाज़ आती है। तो ब्रेक का इशू हमने बता दिया, आप कैसे आवाज़ ठीक कर सकते हो। तो अब दूसरी बात आती है गियर्स पे। चाहे आपके पास गियर हो या ना हो, जो आपकी चेन है ये मस्ट होती है। देखो मेरी चेन आज कितनी ज़्यादा गंदी पड़ी है, ये टूट गया था परसों, ये मैंने आपको दिखाया था पिछली वाली वीडियो में। तो चेन मैं आपको दिखाऊंगा, ऊपर आई बटन में लिंक आ रही होगी, वहाँ पर आप चेन को कैसे साफ़ कर सकते हो। चाहे आपके पास गियर वाली साइकिल हो, चाहे आपके पास नॉन गियर वाली साइकिल हो, आप कैसे चेन को साफ़ कर सकते हो। तो चेन को ज़रूरी साफ़ रखना है। अगर आपने चेन को साफ़ नहीं रखा, जो मेरी तरह ये ग्रीस आज लगी है, तो इसमें भी अब टूटने का ख़तरा रहेगा। तो और एक बात, बहुत सारे लोग ऐसा बोलते हैं कि हमें साइकिल अगर आ, कोई साइकिल को साफ़ करता है या पानी से धोता है, तो मेरा अगर आप मानोगे तो चेन पे कभी भी पानी नहीं डालना और साइकिल को कभी भी आप बारिश में नहीं रखना। उससे क्या होता है, इसमें जंग लग जाता है जो कि फिर नहीं उठता और आपके साइकिल की जो चेन है ख़राब होने की चांसेस रहते हैं। चेन को आपको हमेशा साफ़ रखना है ताकि आपकी चेन कहीं पर टूट ना जाए। और मैं बोल रहा था कि बारिश में आपको साइकिल को मत रखो, उससे आपके सस्पेंशन भी ख़राब हो गए। आपको बिलीव नहीं होगा, जब से मैंने साइकिल लाया है मैंने ये कभी भी बारिश में नहीं रखा है। देखो मैं अपना वीडियो ही बना रहा था और ये वीडियो बिगाड़ने के लिए आ गए, तीन तीन बंदे आए हैं। तो और क्या आप लोगों को करना है, बस इसी जंग से बचाना है, इसमें जंग ना लग जाए। अगर चेन टूट गई पता नहीं आप फिर कहाँ पर फंसोगे, चेन का भी हो गया। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपना जो आ, मतलब पीछे वाला टायर है ये कभी ना कभी खुल ही जाता है, तो खुद इसको टाइट करने की कोशिश मत करना, क्योंकि चाहे आपके पास गियर वाली साइकिल हो या नॉन गियर वाली साइकिल हो, इसमें क्या होता है, या तो इसमें टायर उधर इधर रह जाता है या तो फिर चेन लूज़ रह जाती है। तो अगर आपको अच्छे से आता है तभी इसके साथ छेड़ो, वरना मत छेड़ो, क्योंकि फिर पता नहीं कहाँ पर ब्रेक डाउन हो जाएगा। मेरी इस पिछली वाली एक वीडियो में हुआ था ऐसा, अचानक से टायर खुल गया था और उस टाइम ये भी टूट गया था।
तो बस पानी से आपको चेन को खासकर बचाना है। अगर गियर वाली साइकिल है तो गियर्स को बचाना है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, सस्पेंशन को भी बचाओ पानी से। इसमें जंग लग जाता जंग लग जाता है और जो इसमें ग्रीस होती है, अपनी ऑयल होता है सस्पेंशन में, वो भी जल्दी ख़त्म हो जाता है अगर इसमें पानी चला जाता है। बस इन्हीं चीज़ों से आप लोगों को साइकिल को बचाना है। ब्रेक का मैंने आपको पहले ही दिखाया, आप कैसे ब्रेक शूज़ चेंज कर सकते हो, नए ला सकते हो अगर आपके ब्रेक शूज़ ख़राब हो चुके हैं। तो अगर आप ब्रेक टाइट करना चाहते हो तो वो वीडियो में वो वीडियो भी मैंने ऑलरेडी बना के रखी है, तो वो आप चैनल में देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। तो बस ऐसी कमेंट्स आए थे थोड़ी बहुत साइकिल को कैसे मेंटेन करें। साइकिल को उतना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है मेंटेन करना। अगर आप चेन ल्यूब करना चाहते हो तो उसकी लिंक भी मैं आई बटन में ऊपर दे दूँगा, आप देख सकते हो चेन आप घर में ही कैसे ल्यूब कर सकते हो। कोई आपको दुकान से कोई चीज़ नहीं ख़रीदनी है, बस घर में ही कर सकते हो, वो चीज़ आपके घर में होती है। तो बस इतनी सी थी ये वीडियो। बाकी अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाकी मिलते हैं हम आप लोगों से और किसी नई सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।